क्या आपको भी मेरी तरह खाना खाने के बाद कुछ मीठा खाने की क्रेविंग होती है? ऐसा लगता है यार कुछ बस थोड़ा सा ही सही बस मीठा मिल जाए। तो इसके लिए ना आपको ले लेनी है एक बड़ी सी लौकी, जितना बना के रख लो ना उतना ही बढ़िया यार, चलता रहेगा, बार बार बनाना नहीं पड़ेगा, छुट्टी मिल जाएगी काम से, और क्या चाहिए यार। तो बस मैंने लौकी को छीला, उसके बाद कट किया और कट करने के बाद फिर से एक कट लगाया बीच से, क्योंकि यार जो बीज की जो बीज है ना वो हमें इंक्लूड नहीं करने sweet dish में, यार क्या ही बीज ख़राब कर देंगे मामला। और उसके बाद ना हम क्या करेंगे, इसे बीज से सब निकाल के अच्छे अच्छे तरीके से अलग कर देंगे। अब इसी तरीके से हमें सारी लौकी के बीज का हिस्सा अलग कर देना है। और फिर आता है एक बहुत ही ज़्यादा मेहनत वाला काम। अगर कोई आसपास हो तो उसे पकड़ा दो, लेकिन यार मेहनत वाले काम कौन ही करेगा, तो लेकिन खुद कर लो बैठे बैठाए। और उसके बाद ना मेहनत का फल मीठा होता है, वो तो आपको एंड में पता ही चल जाएगा। तो मैंने यहाँ पे लिया है अगारो का multi function pot, जिसमें मैं आपको ये बहुत ही जल्द और मज़ेदार रेसिपी बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले घी डालकर उसमें डालेंगे काजू, बादाम, पिस्ता और रेजिन्स, और उसके बाद ना इसे सौटे करेंगे बढ़िया तरीके से, जब तक ये अच्छी सी गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और ये बहुत ही धीमी धीमी अच्छी अच्छी खुशबू छोड़ेंगे, तब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो मैंने यहाँ पे इसे अच्छे से सौटे कर लिया, रोस्ट कर लिया और उसके बाद इस पॉट को खाली करा लिया। अब इसके बाद हमें करना क्या है, यहाँ डालना है फिर से हल्का सा घी और साथ में जो लौकी हमने इतनी मेहनत से घिसी थी ना वो अब डाल देंगे इसके अंदर और इसे हल्का फुल्का चला लेंगे। हल्का फुल्का चलाने के बाद हम डालेंगे इसमें आधा लीटर दूध और इसको फिर से हम चलाएंगे। अब यहाँ पे हम कर देंगे इसकी जो हीट है वो और ज़्यादा तेज़, क्योंकि अब हमें दूध को लौकी के साथ पकाना है और इतना पकाना है कि ये आधा हो जाए। और जैसे ही आधा होगा उसके बाद आपको डालनी है इसमें चीनी और जो अभी हमने ड्राई फ्रूट सौटे करके रखे थे वो डाल देना है और उसके बाद चलाना है धीमे धीमे करके। ये काफ़ी थिक होना शुरू हो जाएगा और जहाँ आपको लगने लगे कि अब ये बहुत थिक हो गया है तब आपको इसे बंद कर देना है, यहीं पर रोक देना है, क्योंकि जैसे ये ठंडा होगा ना बस ये काफ़ी थिक हो जाएगा। तो इसलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। इसके ऊपर लगाते हैं वही काजू, बादाम, पिस्ता और रेजिन्स जो अभी हमने सौटे किया था। और भाई ये ना यार काफ़ी टेस्टी बनकर तैयार था और इसे एक बार बनाओ और काफ़ी दिन तक चलाओ। मैं चली निपटाने, आप भी बनाओ, खाओ पियो, मज़े करो और खुश रहो।